दोस्तों, गृत्वा करशन एक ऐसी शक्ती है जो हमारे सौरिमंडल में सूर्य और अनिग्रहों को आपस में बांदे रखती है यही वो ताकत है जो हमें और हर चीज को धर्टी की सतर से बांदे रखती है यह शक्ती हमें धर्टी की केंजर की तरफ खिशती है साधारन शब्दों में बोलूँ तो अगर आप ज्यादा जुकेंगे तो आप गिर सकते हैं लेकिन कुछ ऐसी भी जगह है जहां गृत्वाकरशन फेल हो जाता है जी नहीं दोस्तों मैं स्पेस की बात नहीं कर रहा है मैं धर्ती की ही बात कर रहा हूँ आज मैं आपको ऐसे पांच स्थानों के बारे मताऊंगा जहां गृत्वाकरशन फेल हो जाता है यानि कि ऐसा लगता है मानों वह वहाँ पर काम नहीं कर रहा हो और हम ये भी देखेंगे कि इसके पीछे क्या कारण है दोस्तों आप देख रहे हैं स्मार्ट टेक्निबिज मेरा नाम है राजीव इंजन कमार्ट तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस जगह को निसे चालिस में जॉर्ज पार्थर निक हो जा था उनका कहना है कि जब रहोने इस जगह कर ढूंडी थी तो उन्हें लगा था इस जगह पे कुछ अजीब ताकते काम कर रही है उनका दावा है कि यहां के चुम्बक के छेतरे में कुछ अजीब सी अनियमित्ता है और यह अनियमित्ता 150 वर की फीट की गुलाकार छेतरे में देखने को मिलती है जिसे मिस्ट्री स्पॉर्ट भी बोला जाता है मिस्ट्री स्पॉर्ट एक ऐसी जगह है जहां पर आप गुर्ट्वा करेश्चन में एक अजीब सी अनियमित्ता देखने को मिलेगी जैसे पानी का उपर की तरफ बहना नायटी कमपास का वजितर तरीके से विदिशा बदलना और चीजों और लोगों का आकार में बदलाओ या एक ऐसी जगह है जहां पर आप एक एंगल पर बिना गिरे खड़े हो सकते हैं इस जगह पर चड़ते हुए आपको कुछ पेट दिख जाएंगे जो रहसमें तरीके से इस मिस्ट्री एरिया की तरफ चुके हुए है मिस्ट्री स्पॉर्ट की तरह ही यहां भी आप एक एंगल पर बिना गिरे खड़े हो सकते हैं साथ ही साथ मिस्ट्री स्पॉर्ट की तरह ही वो सारे असर देख सकते हैं जैसे की बॉल का उपर की तरफ रोल करना और इतना ही नहीं आपकी उचाही अलग-अलग स्थान पर इस जगह पर बलटी हुए नजर आएगी नमबर तीन पर है सेंट इगनस मिशिगन एक कहानी के मताविक उनिस्टो पचास में जब कुछ लोग यहाँ पर सर्वे कर रहे तो अचारश से रहस्यमे तरिके से उनकी उपकरोण ने काम करना बंद कर दिया जब उन्होंने इस जगह का और गहन सा रिक्षिन क्या तो उन्होंने पाया कि ऐसा सिर्फ 300 वर्क फीट के एरिया में ऐसा हो रहा है सिर्फ इतना ही नहीं इस छेतर में जानवर भी आने से परहिज करते हैं मिस्ट्री स्पॉर्टर कॉस्मोस एरिया की तरह ही आप यहां भी आप ग्राविटी से जुड़े कुछ विच्टत अनिमताओं का अनुभव कर सकते हैं जैसे कि आप दिवार पर सीधे खड़े हो सकते हैं और Mystery Spotter Cosmos Area के तरह ही आप यहाँ पर कर्तब भी कर सकते हैं जैसे कि आप कुर्सी को सिर्फ दो टंगों पर बीम पर रखकर बागी दो टंगों को हवा में रखकर उस पर बैठ सकते हैं और अगर आप यहां काफी देर रुखते हैं तो आपको ऐसा लाएगे आपका सर हलका हो रहा हूँ मैणिटेक हिल एक ऐसी घटना है जो दुनिया भर में पाई जाती है स्बूक हिल फॉर्डा एक ऐसी जगह है जहां पर गाड़िया अपने आपी पहाड के उपर की तरफ पिज़े चली जाती है अगर आप अपनी गाड़ी बंद करके इसे न्यूट्रल कर दें तो आपको ऐसा लगएगा कि आपकी गाड़ी पहाड के तरफ उपर डुड़कने लगी है अगर आप भारत में रहते हैं और ऐसे ही मिस्ट्री स्पॉर्ट के तलाश में हैं तो आपको ज़्यादा दूर जाने की जुरत नहीं है तो चली चलते हैं नमबर पांच के तरफ जो है मैगनेटिक हिल लेह लेह में मौझूद इस पहाड़ी के पास अगर आप अपनी गाड़ी पार्ग करते हैं और उसे नूट्रल करते हैं तो आपकी गाड़ी पहाड़ी के ऊपर के तरफ डुड़कने लगेगी है भारत में ये सिर्फ एक किलोती जगा नहीं है जहां पर ऐसा होता है तो सिस्याम अमरेली गुजडात भी एक ऐसी जगा है जहां पर आप ये असर देख सकते हैं इन सारे घट्टाओं के पिछे कारण दिया जाता है ऑप्टिकल इलुजन यानि दृस्ती से सम्मनित भ्रहम को यानि कि कहा जाता है कि मैंटे हिल के पास जो जगा है वो दरसर धलान होती है और गाड़ी धलान पर लगती है लेकिन आसपास के वातावरन से हमें लगता है कि गाड़ी पहाड़ पर उपर की तरफ चड़ रही है mystery spot पर भी जो हम देखते हैं वो एक भरम ही होता है वहाँ पर घर पहाड़ियों की ढलान पर बने है और एक एंगल से बनाई जाती है और घर की बनावट जुखाव से ऐसा लगता है कि हम टेटे कड़े हैं या फिर पानी उपर की तरफ बह रहा है लेकिन ये बाते ये नहीं समझा पाती क्यों mystery spot पर उपकरन या compass काम करना बंद कर देती हैं लेकिन कारण जो भी हो ये बहुत ही लोग प्रिया tourist destination है जहां लोग अद्बुत अनभव को महसूस करने आते हैं आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें क्योंकि मैं इस चैनल पर ऐसे ही science और fiction की बातें और साथ ही साथ technical tutorial भी शेयर करता हूँ दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक करें नमस्कार